विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में बात करेंगे Go Digit General Insurance इस कंपनी के ipo में आपका Final Decision क्या रहना चाहिए, जो आप लोग इस ipo में अप्लाई करते हो तो कितना प्रॉफिट मिलेगा और कंपनी के लेटेस्ट grey market premium क्या चल रहा है, Listing Gain कैसा मिल सकता है, ये सभी सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को जरूर से एंड तक देखते रहना। सबसे पहले कंपनी के बिजनेस के साथ शुरुआत करते हैं। कंपनी का बिजनेस इंश्योरेंस सेक्टर से जुड़ा हुआ नजर आ जाता है, जहां पर कंपनी अलग अलग प्रकार के इंश्योरेंस जैसे कि vehicle insurance, health insurance, travel insurance, उसके बाद property insurance, marine insurance and जो लाइबिलिटी इंश्योरेंस होते हैं, जैसे अलग अलग प्रकार की 74 प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज ये कंपनी अपने कस्टमर्स को ऑफर करती है और इसी से ये कंपनी अपना प्रॉफिट जनरेट करती हुई नजर आ जाती है। मतलब इस कंपनी का जो बिजनेस है वो इंश्योरेंस को बेचने का और वहाँ से इस कंपनी का अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट हो जाता है। कंपनी के ऊपर ऑलरेडी डिटेल वीडियो बनाकर रखा हुआ है, ऊपर आई बटन पर जाके पूरा डिटेल वीडियो चेकआउट कर लेना, जहां पर मैंने कंपनी के बिजनेस के बारे में सारी चीज़ें बताई हुई है। अभी यार इस कंपनी के ipo में पहले दो दिन के अंदर subscription देख लेते हैं, ताकि यार हमको पता चले कि ipo की जो रिस्पॉन्स है बड़े इन्वेस्टर्स के द्वारा या जो रिटेलर्स है वो कैसा इस ipo को रिस्पॉन्स दे रहे हैं। तो देखो, देखने जाए तो क्यूआईबीएस के द्वारा कोई ipo में subscription नहीं है। नॉर्मली ऐसा ही होता है कि पहले दो दिन के अंदर जो तीन दिन का ipo होता है ना, तो पहले दो दिन के अंदर क्यूआईबीएस इतना ipo में अप्लाई नहीं करते हैं। लास्ट डे के दिन, लास्ट के फ्यू आवर्स में जो यहाँ पर क्यूआईबीएस जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं वो यहाँ पर अप्लाई करते हैं। तो क्यूआईबीएस के द्वारा अभी तक का subscription पहले दो दिन के अंदर 0.24 टाइम का रहा है। एनआईएस के द्वारा 0.73 टाइम का subscription है। रिटेलर्स के द्वारा 2.57 टाइम का subscription, ओवरऑल इस ipo में 0.8 टाइम का subscription देखने को मिल जाता है। तो ipo को रिस्पॉन्स देखने जाए तो वो यहाँ पर ठीक ही मिला है, ना बहुत अच्छा ना बहुत खराब, इस प्रकार का ipo को रिस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आ रहा है। अभी इस ipo के grey market premium की बात करें तो चौदह रुपये पर ट्रेड हो रहा है और Listing Gain अराउंड अराउंड पाँच छः परसेंट के आसपास मिलने की पॉसिबिलिटीज़ है। मतलब इस कंपनी के ipo में कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा Listing Gain एक्सपेक्टेशन रखने की ज़रूरत नहीं है। अभी यहाँ पर से जो आप लोग इस ipo में अप्लाई करना चाहते हो तो एक कंडीशन आपको मैं बता रहा हूँ, वो कंडीशन जो फुलफिल हो जाती है तो ही इस ipo में आपको अप्लाई करने का सोचना है या अप्लाई करके चलना है। सबसे पहले आप लोग देखो कि बड़े इन्वेस्टर्स कितना पैसा लगा रहे हैं इस ipo में। जहां पर आप लोग देखोगे तो क्यूआईबीएस के द्वारा जो subscription है अभी मात्र 0.24 टाइम का देखने को मिल रहा है। कल यहाँ पर से मतलब 17 तारीख को दोपहर के साढ़े दो बजे या तीन बजे के आसपास इस कंपनी के ipo में देखना जो क्यूआईबीएस के द्वारा जो subscription है वो यहाँ पर से 50 गुना से ज़्यादा का होता है और एनआईएस के द्वारा जो subscription है वो भी 50 गुना से ज़्यादा होता है। दोनों ही 50-50 गुना से ज़्यादा subscription होता है तो ही इस कंपनी के ipo में अप्लाई करने का सोचना है। और 70 गुना से ज़्यादा, सेवेंटी, सत्तर गुना से ज़्यादा subscription हो जाता है इन दोनों के द्वारा, तो यहाँ पर से आप लोग ज़रूर से अप्लाई कर सकते हो। क्योंकि यार मेरे को ऐसा लगता है Go Digit का जो ये ipo आ रहा है ना, उसकी वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा रखी गई है, जहाँ पर जो इन्वेस्टर्स है, जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स है ना, उनको अच्छा खासा फ़ायदा होने वाला है। 600-700 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो के ऊपर ipo ला ला रही है कंपनी, तो भाई बहुत ज़्यादा उनको फ़ायदा हो जाएगा। तो इसलिए मेरे को ऐसा लगता है पर्सनली कि भाई इस वैल्यूएशन के ऊपर अभी आप लोग कंपनी के शेयर्स खरीदोगे ना तो पीबी फिनटेक जो इंश्योर इंश्योरेंस मार्केट में बहुत ही बड़ा जाना माना नाम है पॉलिसी बाजार, उसके शेयर में जैसी हालत हुई थी ऐसी ही हालत इन्वेस्टर्स की हो सकती है आने वाले समय में। जो यहाँ पर आप लोग देखोगे ना तो ऑलमोस्ट कंपनी का शेयर 70% क्रैश हो चुका हो चुका था। मतलब कंपनी के शेयर में लिस्टिंग यहाँ पर जिन लोगों ने सौ रुपये लगाए उनके जो शेयर्स का जो पैसा है वो तीस रुपये हो चुका था ऑलमोस्ट एक साल के अंदर ही अंदर, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन आपकी भी ना हो, इतना ज़्यादा क्रैश ना हो जाए। और अभी मार्केट भी बहुत ज़्यादा अनसर्टेन है, इसलिए हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर इस ipo में जो बड़े इन्वेस्टर्स अप्लाई करते हैं अच्छी खासी क्वांटिटी में, तो ही आपको अप्लाई करके चलना है। बाकी इस ipo को इग्नोर करके चलना है, दूसरे ipo में अप्लाई करके चलना, ठीक है। तो ये था मेरा ओपिनियन। बाकी यार मेरी बात करो तो मैं भी इसी चीज़ को फॉलो करने वाला हूँ, जो बड़े इन्वेस्टर्स ज़्यादा पैसा लगाएंगे इस ipo में तो अप्लाई करके चलने वाला हूँ। बाकी यार इस ipo को इग्नोर करके दूसरे ipo में पैसा लगाएंगे, ठीक है। तो ये था मेरा प्लान पूरा पूरा आप लोगों को मैंने बता दिया। तो बस आपको अभी कोई भी क्वेश्चन आ रहा हो, कोई भी कंफ्यूजन आ रहा हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता देना, आपके मन में कोई क्वेरी हो तो। बाकी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो बस आज के लिए इतना ही, good bye love good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।